Hello everyone, स्वागते आप लोगों का मेरी YouTube चैनल LWD Job में नवोदे विध्याले से सुखशक भरती का नया advertisement जारी किया गया है जिसमें TZT में सभी subject की और PZT में भी जो है वो almost सभी subject की vacancy आई है IU 50 वर्स तक के candidate यहाँ पर आविदन कर सकते हैं Fees बिल्कुल भी नहीं लग रही है, बाकी संपूर्ण जानकरी के लिए notification चेक करेंगे official website पर जाकर सभी राज्यों के candidate बिल्कुल आविदन कर सकते हैं, तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ, कौन-कौन से subject की vacancy है किसी भी जो है, पोस्ट के लिए अगर आविदन करेंगे, TZT या PZT के लिए तो link बिल्कुल उपर ही दिया गया है, जैसे TZT के लिए आप apply करना चाहेंगे तो TZT के subject के उपर ही link है TZT में English, Mathematics, Science, Social Science, Marathi, Gujarati, Physical Education में male और female दोनों की vacancy है, TZT Music, TZT Art, Computer Science, Librarian and TZT Hindi Post graduate teachers के लिए जो है, English, Hindi, Physics, Chemistry, Biology, Mathematics, IP या Computer Science, Economics, History, Geography and Commerce तो यह subject है, अगर आपका subject है, तो अंत तक वीडियो के बने रहें समझें, यहाँ पर qualification क्या मांगी गई है, कैसे apply करना होगा तो सबसे पहले मैं आप लोगों को eligibility वता देती हूँ vacancy जो है, अभी contract base पर आई है, नवोदे विध्याले से और पूने रीजन से यह vacancy है यहाँ से जो है permanent vacancy भी बिल्कुल जल्द ही आने वाली है पीजीटी में जो है master degree 50% marks के साथ में होना चाहिए, आप किसी भी subject में apply कर रहे हैं तो B.Ed. चाहिए, Hindi English Medium पढ़ाना रहेगा नवोदे में जो है खास बात क्या रहती है कि यहाँ पर Hindi Medium के जो candidate हैं उनको apply करने में यहाँ पढ़ाने में कोई भी problem नहीं आती है ठीक है, उसके बाद जो है P.G.T. Computer Science में MSC Computer Science या IT, M.C.A. वाले apply कर सकते हैं और P.G.T. Computer Science में B.Ed. की डिग्री भी चाहिए, केंद्री विध्याले में जैसा की B.Ed. की डिग्री नहीं मांगते हैं, P.G.T. Computer Science में बट यहाँ पर मांगी जा रही है T.G.T. में जो है, आपके पास जो है, graduation होनी चाहिए, 50% marks के साथ में, या फिर post graduate भी हैं आप 50% marks के साथ में, तो भी apply कर सकते हैं साथ में B.Ed. चाहिए, और C.Ed. जो है, paper 2 आपका qualify होना चाहिए Hindi, English दोनों में पढ़ाना रहेगा Post-wise elective subject and language in the combination of subject are as under तो यहाँ पर subject combination जो है, वो Maths में and Social Science में जो है, देखने की जरुत है बाकि T.G.T. हिंदी में जो है, आपने तीनों साल Hindi पढ़ी हो, English में, ग्याजुएशन में आपने तीनों साल English पढ़ी हो Maths के लिए जो है आप देख लेए, Bachelor degree in Maths, Maths आपने इस नातक में पढ़ी होनी चाहिए, Physics के साथ में या फिर इन में से कोई subject, Chemistry, Electronics, Computer Science and Esthetics के साथ में जो है, Maths आपकी होनी चाहिए ठीक है TGT Science में subject combination देखें, Botany, Zoology and Chemistry तो इन्होंने कहा है कि तीनों साल आपने graduation में यह subject पढ़े हो, Botany, Zoology and Chemistry बाकि B.Ed. or C.Ed. to Paper 2 आपका होना ही चाहिए TGT Social Science के candidate देखें, दो subject आपका यहां compulsory हो, Graduation level पर History के साथ में geography हो सकती है, economics हो सकती है, political science हो सकती है या फिर geography के साथ में history हो सकती है, economics, political science हो सकती है दो subject आपने graduation में पढ़े हो इसी तरीके से TGT जो language teacher है जो regional language है, जिसे गुजराती है, ठीक है, पूरे reason में जो भी भासाएं बोली जाती है तो यह जो है आपने subject के रूप में degree course में पढ़ा होना चाहिए TGT computer science के लिए आप देखें, इसमें आपके पास BAT भी होना चाहिए और CTAT paper 2 आपका qualify होना चाहिए bachelor degree in computer application में यानि BCA वाले apply कर सकते हैं, graduation computer science में है तो भी apply कर सकते हैं, B.E. B.T.E.C. वाले apply कर सकते हैं, ठीक है CTAT बिल्कुल मांगा गया है और BAT भी मांगा गया है art teacher के लिए degree in fine art आपकी होनी चाहिए और BAT भी होना जरूरी है तो BAT जो है सभी TGT teachers के लिए मांग ही रहे हैं, PZT में भी मांग रहे हैं physical education teacher के लिए bachelor degree in physical education BPA भी चाहिए music teacher के लिए music में आपका होना चाहिए इसना तक librarian के लिए जो है university degree course होना चाहिए library science में और English और Hindi में काम करने का अन्वर्व बाकी जो है यहाँ जो qualification है यह सभी desirable हैं अगर नहीं भी है तो कोई बात नहीं compulsory वाली मैंने आपको बता दी अब पर age limit आप देखें 50 साल तक के candidate बिल्कुल आविधन कर सकते हैं बाकी जो है यहाँ पर 65 तक के ऐसे टीचर सप्लाइ कर सकते हैं जो कि पहले से ही जो है एन्वेस में पढ़ा चुके हैं या फिर किसी भी गौर्वर्मेंट स्कूल में टीचर रहे हैं तो यह eligibility criteria जो कि आप फिर से देख सकते हैं आपने subject का लिंक आप लोगों को शेयर कर दि अब यह apply करने के लिए क्या करना होगा तो यहाँ देखें विजिट अवर website यह जो है website है जिसका link है इस पर click करेंगे तो main website का home page open हो जाएगा use your correct and working email id and mobile number तो बिल्कुल सही सही आपको email id देनी है mobile number दे रहा है ताकि यह आप लोगों को call कर सकें या mail कर सकें जब आपका selection हो आप जब लिंक पर click करते हैं तो उस वक्त आप केवल एक ही post में एक subject के लिए apply करेंगे अगर आप दूसरे के लिए apply करना चाते हैं तो आपको दुबारा से जो है उसे open करके दुबारा से apply करना होगा यहाँ पर देखें इसमें जो है contact base पर vacancy है परिक्षा नहीं होगी केवल interview रहेगा तो interview के समय आप लोगों को अपने जितने भी original document है self attested photocopies हैं आपके document की यह सब लेके जानी है आप लोगों को जगे आपको बताई जाएगी document verification के लिए ठीक है candidate are directed to visit the website of NVSRO Pune यहाँ से ही vacancy है on a regular basis for update तो जो भी update होगी इसके लिए link आप लोगों को share किया जाएगा तो आप regular जो है वो check करते रहेंगे जो list जारी होगी तो उसके according ही document verification के लिए आप लोगों को दिये गए समय पर बुलाया भी जाएगा सबसे पहले आप लोगों को main website पर आना है नवोदे विद्याले समीती पूने शेत्र पूने रीजन से यह vacancy है और यहाँ पर circular में आप लोगों को second number पर यह link मिल जाएगा इस पर आप लोग क्लिक करेंगे 2 April 2024 की जो है यह publish date है और इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप लोगों के लिए TGT-PGT के लिए eligibility criteria की PDF फाइल है इसी आप लोग download करके देख सकते हैं उसके बाद जो है जो complete जानकरी है कैसे भेजना है यह चीज़ें आप लोगों को second number पर मिल जाएगी ठीक है तो यह vacancy है permanent vacancy बिल्कुल नवोदे से आना start होगी क्योंकि अभी जो है non teaching staff की vacancy आई है इसके बाद teaching staff की ही बारी है मिलेंगे next video में thank you